हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारी इस यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे instagram app को किस तरीके से चालू कर सकते हैं, यानी कि instagram app पे आप नया आईडी को किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप instagram app में नया account को क्रिएट करना चाहते हैं तो गाइस वीडियो को कहीं पर भी स्किप नहीं कीजिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा इन्फॉर्मेशन दूंगा कि आप किस तरीके से इंस्टाग्राम में नया account को बना सकते हैं। तो गाइस चलते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के आगे की ओर ले जाते हुए। तो गाइस सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर से instagram app को डाउनलोड कर लेना है। एंड आप जैसे ही डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। जो सबसे नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा क्रिएट न्यू account का, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर में आपको व्हाट्स your name का एक ऑप्शन आ जाएगा, यानी कि आप instagram app पे जो भी नाम को रखना चाहते हो सिंपली आपको यहाँ पे वो नाम को लिख लेना है। एंड गाइस नाम को लिखने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट का एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
है।
गाइस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप इस account में जो भी पासवर्ड को रखना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पे एक ऐसा पासवर्ड को आपको क्रिएट कर लेना है जो आपको हमेशा के लिए याद रहे। तो गाइस यहाँ पे हमने एक पासवर्ड को दे दिया है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ को चॉइस कर लेना है।
है।
तो आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ हो सिंपली आपको उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे आपको दे देना है। तो यहाँ पे आपको सबसे लास्ट में ईयर का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे जितने ईयर पे जन्म लिए थे आपको वो ईयर यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। एंड गाइस सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे वो डेट चुन लेना है जिस डेट को आपने जन्म लिया था। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको मंथ चुन लेना है, ठीक है। एंड ये सारा चीज़ करने के बाद यहाँ पे आपको सेट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको सेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको क्रिएट ए यूज़र नेम का एक ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं।
एंड है।
तो हम यहाँ पे एक यूज़र नेम को क्रिएट कर लेंगे। तो गाइस हम यहाँ पे जो भी यूज़र नेम देंगे अगर वो यहाँ पे सेटिंग ले लेता है तब यहाँ पे सही टिक का एक ऑप्शन मिलेगा, जो यहाँ पे फिलहाल नहीं बता रहा है। यहाँ पे एक रेड कलर का ऑप्शन मिल गया जहाँ पे लिखा हुआ है the user name Ansh is not available, यानी कि ये जो नाम है यहाँ पे इंस्टाग्राम पे अवेलेबल नहीं है। तो इसके बाद गाइस हमको यहाँ पे और भी कुछ वर्ड्स यहाँ पे सोच लेना है, या फिर हमको यहाँ पे कोई एक नंबर को दे देना है। चलिए हम यहाँ पे कोई नंबर को दे के देखते हैं ये यहाँ पे सेट लेता है या नहीं लेता है। तो गाइस जो यहाँ पे हमने संख्या बैठाया, जो नंबर बैठाया, वो नंबर तो यहाँ पे सेट नहीं लिया, लेकिन गाइस नीचे में हमको यहाँ पे रिकमेंड कर रहा है कि आप यहाँ पे इस नाम को एंड इस संख्या को अगर आप रखेंगे तो यहाँ पे ये अवेलेबल है। जैसे कि गाइस हमने यहाँ पे टिक कर दिया तो गाइस यहाँ पे हमको सही टिक का एक ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जब तक यहाँ पे सही टिक का ऑप्शन नहीं मिलेगा तब तक आप यहाँ पे यूज़र नेम को क्रिएट नहीं कर पाओगे।
हैं।
तो जब यहाँ पे आपको सही टिक का ऑप्शन मिल जाएगा तो समझ लीजिए आपका जो इंस्टाग्राम पे यूज़र नेम रहेगा वो यहाँ पे यही रहेगा जो अभी आपने यहाँ पे क्रिएट किया। एंड गाइस ये करने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड गाइस क्लिक करने के बाद आप इस account में जो भी अपने फ़ोन नंबर को देना चाहते हैं सिंपली यहाँ पे आपको उस फ़ोन नंबर को यहाँ पे दे देना है।
एंड गाइस देने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको I agree का एक ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पे आपको I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
एंड
उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको ऐड ए प्रोफाइल पिक्चर का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली यहाँ पे आपको ऐड पिक्चर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड गाइस क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको चूज़ फ्रॉम गैलरी का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपको अपने instagram app पे जो भी डीपी को रखना है, आपको यहाँ से वो डीपी को सिलेक्ट कर लेना है।
तो गाइस
जो भी फोटो को हमें अपने प्रोफाइल में लगाना था, मैं उस फोटो पे यहाँ पे क्लिक कर चुका हूँ। जो फोटो यहाँ पे हमको दिखाई दे रहा है, अगर इस फोटो को आप एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सिंपली एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपनी फोटो को आप एडिट कर सकते हो। एंड गाइस एडिट करने के बाद यहाँ पे आपको डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। एंड गाइस डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको फिर से नीचे में एक डन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको डन वाले ऑप्शन पे फिर से एक बार क्लिक कर देना है।
एंड
उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में कंटिन्यू का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
एंड
उसके बाद यहाँ पे आपको एक ओपन सेटिंग का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। एंड इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको परमिशन का ऑप्शन दे देना होगा। एंड परमिशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे गाइस आपको फ़ोन का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको फ़ोन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके देख लेना है कि यहाँ पे अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक किया हुआ है या नहीं। एंड उसके बाद यहाँ से आपको बैक हो जाना है। एंड गाइस बैक वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन मिल जाएगा, जो मैंने यहाँ पे don't allow वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखा है। अगर आप अपने कॉन्टैक्ट को यहाँ पे अलाउ करना चाहते हैं, यहाँ पे गाइस कॉन्टैक्ट को अलाउ करने का मतलब क्या है, अगर आप यहाँ पे अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपके कॉन्टैक्ट में जितने सारे नंबर हैं, अगर उन नंबर में से कोई भी पर्सन इंस्टाग्राम यूज़ करता है तो उसे आपका आईडी रिकमेंड करेगा।
के
अगर आप ये चाहते हो तो आप यहाँ पे अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो। अगर आप ये नहीं चाहते हो कि आप यहाँ पे जो भी instagram account को क्रिएट किए हो वो किसी भी पर्सन को रिकमेंड ना करे जो आपके कॉन्टैक्ट नंबर में ऐड है, तो आपको यहाँ पे डोंट वाला, आपको यहाँ पे don't allow वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ से आपको बैक हो जाना होगा।
तो
गाइस अगर आप ये नहीं चाहते हो कि आप यहाँ पे जो भी instagram account को क्रिएट किए हो वो किसी भी पर्सन को रिकमेंड करे जो आपके कॉन्टैक्ट नंबर में ऐड है, तो इसके लिए यहाँ पे आपको स्किप का ऑप्शन दिखेगा, आपको स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद गाइस अगर आप ये चाहते हो कि आपका instagram account आपके फेसबुक में जितने सारे फ्रेंड हैं उसको रिकमेंड करे, तो आप यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो। अगर आप ये नहीं चाहते हो कि आपका आईडी किसी को सजेशन करे, तो इसके लिए आप यहाँ पे स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको शेयर प्रोफाइल अगर आप करना चाहते हो तो आप यहाँ पे शेयर प्रोफाइल, जो आपका यहाँ पे प्रोफाइल बना है, आप अगर इसे किसी भी फ्रेंड से शेयर करना चाहते हो तो आप यहाँ पे शेयर प्रोफाइल पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आप ये नहीं चाहते हो तो आपको यहाँ पे स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। एंड स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको एरो का ऑप्शन मिलेगा, तो सिंपली यहाँ पे आपको एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा।
यहाँ एंड उस
उसके बाद गाइस यहाँ पे हमारा instagram account यहाँ पे चालू हो चुका है, यानी कि इंस्टाग्राम में नया अकाउंट हमारा क्रिएट हो चुका है। तो गाइस इस तरीके से आप instagram app पे नया अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि नया आईडी को बना सकते हैं। तो गाइस उम्मीद करूंगा आपको इस वीडियो से ये पता चला होगा कि इंस्टाग्राम को किस तरीके से चालू करते हैं एंड इंस्टाग्राम पे किस तरीके से नया अकाउंट को बना सकते हैं।
तो गाइस इस वीडियो से अगर आपको थोड़ी सी हेल्प मिला होगा तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का thank you very much.